अगर आप ट्रेन का टिकट कंफर्म बुक करना चाहते हैं तो ixigo एप्लीकेशन से ट्रेन का टिकट कंफर्म बुक कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा चांस मिलता है ixigo एप्लीकेशन से ट्रेन का टिकट कंफर्म होने का, ठीक है। सो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि ixigo app से ट्रेन का टिकट कंफर्म कैसे बुक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में आपको चले आना है। उसके बाद आपको सर्च करना है ixigo. जैसे ही दोस्तों ixigo आप सर्च करेंगे, ixigo का ऑफिशियल एप्लीकेशन आ जाएगा। ixigo एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको ओपन का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल से दोस्तों इस ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों जैसे ही ओपन होगा, अब यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन कर लेना है। मैंने यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे लॉगिन करने के लिए नहीं दे रहा है। एक मोबाइल नंबर डालकर ओटीपी डालकर लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप ट्रेन का टिकट बुक कर सकते हैं, फ्लाइट का टिकट बुक कर सकते हैं, बस का टिकट बुक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक ट्रेन का टिकट बुक करना चाहता हूँ, तो ट्रेन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रॉम और टू में स्टेशन का नाम डाल देना है। जैसे कि फ्रॉम में दोस्तों जिस स्टेशन से ट्रेन का टिकट बुक करना चाहते हैं फ्रॉम में उस स्टेशन का नाम डालेंगे। टू में दोस्तों जहां तक का आप ट्रेन का टिकट बुक करना चाहते हैं उसका स्टेशन का नाम डालेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे फ्रॉम पे क्लिक किया। अब दोस्तों न्यू दिल्ली से मैं ट्रेन का टिकट बुक करना चाहता हूँ, न्यू दिल्ली मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब टू पे मैं क्लिक करके यहाँ पे दोस्तों पटना जंक्शन तक का ट्रेन का टिकट मैं बुक करना चाहता हूँ, पटना जंक्शन मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब डेट सेलेक्ट करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर एक कैलेंडर का ऑप्शन बना होगा। इस कैलेंडर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके टिकट का डेट आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे जितना भी ग्रीन टिक लगा हुआ है, ग्रीन सर्किल छोटा सा बना हुआ है, जिस डेट में लगा हुआ है उसमें दोस्तों आपको हाई चांस है कि आपका टिकट कंफर्म हो जाएगा और अवेलेबल ही रहता है, ठीक है। तो दोस्तों जो भी ग्रीन टिक है उसी में अगर आप यहाँ पे कटाएंगे तो दोस्तों आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आपका टिकट कन्फर्म हो जाएगा। तो आप जो भी डेट सेलेक्ट करना चाहते हैं वो डेट अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद उसको नीचे में सर्च ट्रेन का ऑप्शन दिखाई देगा, सर्च ट्रेन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों डेट सेलेक्ट करने के बाद सर्च ट्रेन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे सर्च किया न्यू दिल्ली से पटना जंक्शन का, तो दोस्तों जितना भी यहाँ पे ट्रेन जाती होगी न्यू दिल्ली से पटना, उतना दोस्तों यहाँ पे ट्रेन दिखाई दे देता है। अब जिस ट्रेन में आप टिकट बुक करना चाहते हैं वो आप दोस्तों उस ट्रेन में आप टिकट बुक कर सकते हैं और यहाँ पे देख भी सकते हैं किसमें वेटिंग कितना है, किसमें सीट अवेलेबल है, किसमें आर है, सभी चीज़ यहाँ पे शो कर जाता है। अगर आप स्लीपर में बुक करना चाहते हैं या एसी में बुक करना चाहते हैं तो यहाँ पर सभी बुक यहाँ पे कर सकते हैं, यहाँ पे सभी चीज़ आपको शो कर जाएगा। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सभी ट्रेन का यहाँ पे नाम दिया गया है और सभी ट्रेन के नीचे में आपको सीट का यहाँ पे अवेलेबल दिखा देता है, ठीक है। अब दोस्तों जिस ट्रेन में आप ट्रेन का टिकट बुक करना चाहते हैं और दोस्तों स्लीपर में बुक करना चाहते हैं, एसी में बुक करना चाहते हैं, वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इस ट्रेन में ट्रेन का टिकट बुक करना चाहता हूँ, वो भी दोस्तों यहाँ पे स्लीपर में, तो स्लीपर वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ और दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है कि आप किस डेट में करना चाहते हैं, तो मैं उनतीस तारीख को करना चाहता हूँ। तो बुक के ऑप्शन पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। बुक लिखा हुआ है उसके ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे पैसेंजर को ऐड करना पड़ेगा, तो ऐड न्यू पैसेंजर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद पैसेंजर का नाम डालेंगे। यहाँ पे बोल रहा है full name as per government ID, यानी कि आधार कार्ड में जो भी उसका नाम है वो आधार कार्ड का नाम यहाँ पे फुल नेम डाल देना है, जिसका भी टिकट बुक करना चाहते हैं। उसको एज डालेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे डाल दिया सुनील कुमार, उसके बाद उसका एज डाल दिया, जेंडर डाल दिया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सीट सेलेक्ट करना है, लोअर लेना है या फिर मिडिल लेना है या अपर लेना है, साइड लोअर लेना है, जो भी लेना है दोस्तों अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो लोअर मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको करना के बाद सेव पैसेंजर का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सेव पैसेंजर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे एक पैसेंजर का डिटेल यहाँ पे ऐड हो जाएगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एक बार में दोस्तों आप छः टिकट मैक्सिमम बुक कर सकते हैं। इसी तरह से न्यू पैसेंजर का ऐड करके कर सकते हैं। पैसेंजर का डिटेल देने के बाद नीचे में प्रोसीड टू पे का ऑप्शन दिखा देगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है इंटर IRCTC आईडी, तो यहाँ पर दोस्तों IRCTC का यूजर आईडी आपको डाल देना है। अगर दोस्तों आपने अभी तक IRCTC में अकाउंट नहीं बनाया है तो उस पर मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, जो कि दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में उस वीडियो को लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो को देखने के बाद बहुत ही आसानी से IRCTC में अकाउंट बना सकते हैं। और अकाउंट बनाने के बाद दोस्तों IRCTC का यूजर आईडी आपको यहाँ पे डाल देना है। अब जैसा कि दोस्तों मैंने यहाँ पे IRCTC का यूजर आईडी यहाँ पे मैंने डाल दिया। अब दोस्तों नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, तो प्रोसीड वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे IRCTC का यहाँ पे यूजर आईडी ऐड हो जाएगा। अब आपको करना क्या नीचे प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पे दिया जाएगा दस मिनट का टाइम देता है पेमेंट करने का, तो यहाँ पे दस मिनट के अंदर दोस्तों आपको पेमेंट करना रहता है, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं फ़ोन पे से, गूगल पे से, पेटीएम से, भीम यूपीआई से, और दोस्तों यहाँ पे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जिसके थ्रू करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे डेबिट कार्ड भी दिया गया और दोस्तों ईएमआई से कर सकते हैं, पे लेटर से कर सकते हैं और नेट बैंकिंग और वॉलेट से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जिसके थ्रू पेमेंट करना चाहते हो उस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि आप यहाँ पे अगर फ़ोन पे से करना चाहते हैं फ़ोन पे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, उस पर पे के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको डायरेक्ट फ़ोन पे में लेते जाएगा। फ़ोन पे में लेते जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे में पे का ऑप्शन दिखाई देगा, पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों फ़ोन पे का यूपीआई पिन डालेंगे। कुछ ही सेकंड में दोस्तों आपका टिकट का यहाँ पे पेमेंट हो जाएगा सक्सेसफुली। तो जैसे ही दोस्तों पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको फ़ोन पे का यूपीआई पिन डालना है। जैसे ही दोस्तों यूपीआई पिन डालेंगे आपका पेमेंट हो जाएगा सक्सेसफुली। उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे टिकट कंफर्म बुक हो जाएगा। मैं यहाँ पे नहीं करूँगा, मैं आपको process बताया हूँ किस तरह से टिकट बुक करेंगे। टिकट बुक करने के बाद आप किस तरह से दोस्तों टिकट का pdf फाइल डाउनलोड कर पाएंगे उस पर मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, जो कि दोस्तों इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में वीडियो मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर बहुत ही आसानी से टिकट का यहाँ पर दोस्तों pdf फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप ixigo एप्लीकेशन से ट्रेन का टिकट बुक कर सकते हैं, वो भी दोस्तों कंफर्म, आपको यहाँ पे कुछ भी दिक्कत नहीं होगी। अगर दोस्तों फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो दोस्तों आप कमेंट कर सकते हैं, मैं दोस्तों आपको कमेंट का जवाब जरूर दूंगा, ठीक है। I hope दोस्तों वीडियो पसंद होगी, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।